हेलो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आई होप सो कि आप लोग सब बढ़िया होंगे। आज के mind map के सीरीज़ में हम लोग पढ़ने वाले हैं हिस्ट्री का लास्ट चैप्टर, यानी कि जो रिड्यूस्ड सिलेबस के हिसाब से लास्ट चैप्टर है, यानी chapter number 5 Alternative Ideas and Initiatives। अब तक हम लोगों ने चार चैप्टर को कवर कर लिया है। देखते हैं कि इस चैप्टर में हम लोगों को क्या-क्या पढ़ना है और क्या-क्या कंटेंट्स है बेसिकली इस चैप्टर के अंदर, वो आपको आराम से समझ में आ जाएगा और ये भी समझ आ जाएगा कि आपको कौन-कौन सा टॉपिक्स जो है वो इस चैप्टर में कंप्लीट करना है। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला पार्ट जो इस चैप्टर का होगा वो प्रिंटिंग प्रेस से रिलेटेड होगा, यानी कि इस तरीके से बंगाल में जो है वो प्रिंटिंग प्रेस डेवलप हुआ उसके बारे में आपको पहला पार्ट मिलेगा। वहीं पे दूसरा पार्ट जो है वो आपका science एंड टेक्नोलॉजी किस तरीके से डेवलप हुआ उसके बारे में दूसरा पार्ट है। तो इस चैप्टर में बेसिकली दो पार्ट आप समझ सकते हो, पहला पार्ट प्रिंटिंग प्रेस एंड दूसरा पार्ट जो है वो आपका, अ, science एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो हमारा डेवलपमेंट हुआ उसके बारे में होगा, जिसके अंदर कुछ यूनिवर्सिटीज़ कुछ कॉलेजेस के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। पहला पार्ट जब आप पढ़ोगे यानी कि प्रिंटिंग प्रेस वाला, वहाँ पे इंट्रोडक्शन में आएगा आपका ये वाला पोर्शन और उसके अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नेम आएगा और वो नेम होगा जेम्स ऑगस्टस हिकी। अब ये नेम इतना इंपॉर्टेंट क्यों है वो मैंने यहाँ पे दो तीन पॉइंट लिख दिया है जिससे कि एकदम आपको क्लियर हो जाएगा कि क्यों ये नेम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, जो mind map series को फॉलो नहीं कर रहे हैं, फर्स्ट टाइम आकर देख रहे हैं, उनको मैं पहले बता दूं कि इस वीडियो को देखने के बाद ऐसा नहीं कि इस चैप्टर को पूरा अच्छे से आप समझ जाओगे, बिल्कुल नहीं। ये वीडियो इसलिए बनाया जा रहा है ताकि अगर आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो बट आपको रिवाइज करना है तो क्या-क्या टॉपिक्स है और क्या-क्या पढ़ना है वो आपको यहाँ पे समझ आ जाए। तो पहले आपको चैप्टर अच्छे से पढ़ना होगा, देन आप इस वीडियो को देखोगे तो आप अपना हंड्रेड परसेंट फ़ायदा उठा पाओगे। अच्छा, पहला पॉइंट में यहाँ मैंने बताया है कि सत्रह सौ अस्सी में जेम्स ऑगस्टस हिकी ने सबसे पहला English language newspaper, India का सबसे पहला English लैंग्वेज न्यूज़पेपर जो है वो पब्लिश किया, जिसका नाम क्या था, जिसका नाम था हिकीज बंगाली गैजेट। ओके, तो हिकीज बंगाल गैजेट वो पहला इंडिया में वो पहला इंग्लिश न्यूज़पेपर है जो कि पब्लिश किया गया। किस ईयर में पब्लिश किया ये इंपॉर्टेंट है, और किसने पब्लिश किया ये भी इंपॉर्टेंट है, और क्या नाम था न्यूज़पेपर का वो भी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अच्छा, बीच में बहुत सारा इश्यूज हुआ जो कि जब आप चैप्टर को डिटेल में पढ़ोगे तो वहाँ पे आपको दिखेगा। और जब इश्यूज वगैरह हुआ तो उसके बाद फिर जो जेम्स ऑगस्टस हिकी का जो प्रिंटिंग प्रेस पूरा बनाया गया था उसको क्लोज कर दिया गया, ब्रिटिश गवर्नमेंट के थ्रू उसको सीज कर दिया गया था। कारण क्या है वो जब आप पढ़ोगे बुक तब आपको आराम से समझ आ जाएगा, और आपने पहले ही पढ़ रखा है तो आपके दिमाग में वो चीज़ याद आ गया होगा कि क्यों जो है वो सारी चीज़ों को सीज कर दिया गया था और बंद कर दिया गया था इनका प्रिंटिंग प्रेस जो सेटअप था सारा। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है, अब grammar of Bengali language was the first grammar book of the Bengali language and was published in सत्रह सौ अठहत्तर। तो सत्रह सौ अठहत्तर में सबसे पहला ग्रामर बुक जो कि बंगाली लैंग्वेज में था वो पब्लिश किया गया और उसका नाम क्या था, उसका नाम था a grammar of Bengali language. एकदम याद रखना ये चीज़ एमसीक्यू में भर भर कर आता है, जब भी आप प्रीवियस ईयर उठा लो या फिर आप कभी भी पेपर देखो, कोई सा भी टेस्ट पेपर भी अगर आप देख रहे हो नॉर्मली, तो उसमें भी आप देखोगे कि इस टाइप का क्वेश्चन बहुत सारा रहता है। ठीक है, बढ़िया। अच्छा, जब ये पढ़ लोगे आप जेम्स ऑगस्टस हिकी के बारे में, तो उसके बाद फिर आप इस चीज़ के बारे में पढ़ोगे कि क्या रिलेशन है आपका नॉलेज का फैलने का और आपका प्रिंटिंग प्रेस के बीच का, यानी कि ये जो प्रिंटिंग प्रेस का डेवलपमेंट के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, इसके और नॉलेज जो फैल रहा है इसके बीच का क्या रिलेशन है, ये आपको इस वाले चीज़ में समझ में आएगा और बहुत अच्छे से समझ में आएगा आपको। कॉमन सेंस भी आप लगाओगे तो आपको यहाँ पे समझ आ जाएगा कि कैसे ये दोनों एक दूसरे से रिलेटेड है। अगर आपको पढ़ना है, मान लेते ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पढ़ना है तो ज़्यादा से ज़्यादा बुक्स की ज़रूरत पड़ेगी, बट अगर प्रिंटिंग प्रेस ही नहीं डेवलप्ड रहा तो ज़्यादा से ज़्यादा बुक आएगा नहीं, राइट। जब पहले प्रिंटिंग प्रेस डेवलप नहीं हुआ था, यानी कि प्रिंट नहीं किया जाता था, तो उस वक्त हाथ से जो है वो क्या किया जाता था, एक बुक है, उस बुक को हाथ से पूरा का पूरा बुक को लिख कर कॉपी किया जाता था और फिर दूसरा बुक बनता था। ये प्रोसेस आप समझ सकते हो कितना ज़्यादा लेंदी होता था, तो उतना ज़्यादा अवेलेबिलिटी नहीं था, उतना ज़्यादा अवेलेबल नहीं था चारों तरफ बुक्स और रिसोर्सेस। लेकिन जब प्रिंटेड टेक्स्ट के थ्रू जब बुक्स वगैरह आना शुरू होगा तो क्या होगा कि बहुत जल्दी जल्दी प्रिंट भी हो जाएगा और अच्छे से चारों तरफ वो अवेलेबल भी रहेगा, जिसके कारण नॉलेज जो है वो अच्छे से फैल पाएगा। बाय द वे इसको भी आपको डिटेल में पढ़ना है, एटलीस्ट पाँच से छः पॉइंट इसके अंदर आपको पढ़ना ही पढ़ना है। ओके, नेक्स्ट आपका Serampore mission press. Serampore mission press बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है आपका डेवलपमेंट ऑफ प्रिंटिंग प्रेस के अंदर। With the foundation of Serampore mission, देखो सेरामपुर मिशन का फाउंडेशन हुआ अठारह सौ में। काम क्या है इनका, इनका काम ये है कि अपने धर्म को यानी कि अपने रिलीजन को क्या करना है भाई, फैलाना है इंडिया में, ठीक है। अब क्योंकि अपने रिलीजन को इंडिया में फैलाना है तो इसके लिए इनके पास जो भी बुक्स है, जो हॉली बुक्स है जिसको बाइबल वगैरह हम लोग कहते हैं, तो उन बुक्स को बंगाली में ट्रांसलेट करना पड़ेगा और बाकी इंडियन लैंग्वेजेस में ट्रांसलेट करना पड़ेगा, जिससे कि वो अपने बातों को इंडियंस के बीच में पहुंचा सके और इंडियंस को समझा सके। और वो जो बुक है उनके पास, जो बाइबल है, वो इंडियंस कैसे पढ़ेंगे अगर वो इंग्लिश में लिखा रहा तो। तो बेसिकली सेरामपुर मिशन इस तरीके से अगर आप देखोगे तो सिर्फ इस चीज़ को ट्रांसलेट करने के चक्कर में और भी बहुत कुछ किया गया, जिसके कारण ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। ओके, बढ़िया। उसके बाद आप देखोगे यूरे एंड सन्स, इनके बारे में थोड़ा सा पढ़ना होगा उपेंद्र किशोर रॉय के बारे में कि ये क्या थे और बेसिकली क्या इंपॉर्टेंस है इनका इस चीज़ में, किस चीज़ में भाई, तो प्रिंटिंग प्रेस जो बंगाल में डेवलप हुआ इसके पीछे इनका कितना बड़ा रोल है वो आपको अच्छे से पढ़ना है। ओके, अच्छा, तो ये हो गया आपका development of printing press in Bengal. याद रखना ये यूरे एंड सन्स यानी कि उपेंद्र किशोर रॉय वाला क्वेश्चन जो है वो आपका चार मार्क्स में पूछा जा सकता है, तो इसीलिए आप अच्छे से पॉइंट वाइज पढ़ लीजिएगा, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूँ कि अब तक आपने पढ़ लिया होगा बिकॉज एग्जाम बहुत ही करीब है। ओके, जो नहीं जानते उनको एक बारी मैं ये बात याद <laughs> दिला दूँ कि अगर आपने बिल्कुल भी कुछ नहीं पढ़ा रखा है हिस्ट्री में या फिर हिस्ट्री आपका लग रहा है कि नहीं नहीं हो पाएगा, तो आप ConceptEra ऐप डाउनलोड करके वहाँ पे हिस्ट्री का कोर्स है जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं और आप दस दिनों के अंदर हिस्ट्री को अच्छे से कंप्लीट कर सकते हैं नोट्स वगैरह के साथ। ओके, नेक्स्ट पार्ट जो इस चैप्टर का है वो है development of science and technology technical education in Bengal. तो किस तरीके से साइंस और टेक्निकल एजुकेशन बंगाल में डेवलप हुआ वो आपको पढ़ना है सेकेंड हाफ में, जिसके अंदर चार इंपॉर्टेंट चीज आएगा, चार से पांच। पहला होगा आपका Indian association for cultivation of science होगा, या फिर मैं सिंपली यहाँ पे देखो सबसे पहले आपको कैलकाटा मेडिकल कॉलेज के बारे में पढ़ना होगा, ठीक है। उसके बाद आपको पढ़ना है आ, ये Indian association for cultivation of science. After that आपको पढ़ना है कि development of technical education in Bengal and then the Calcutta science college. Basically ये चार टॉपिक्स है जो आपको इसमें पढ़ना है। इसके साथ साथ एक बासु विज्ञान मंदिर भी होगा जिसको बोस इंस्टीट्यूट हम लोग कहते हैं, उसके बारे में भी आपको पढ़ना है। जस्ट वहाँ पे नाम था, उसके अंदर उतना डिटेल नहीं था, तो दैट्स वाई मैंने उसको यहाँ पे इंक्लूड नहीं किया, बट हाँ थोड़ा सा उसके बारे में आपको पढ़ के जाना है ध्यान से, ठीक है। दो मार्क्स में अगर आ गया तो आपको वो बताना पड़ेगा। Indian association for cultivation of science ये है क्या, इसको तो सबसे पहले शॉर्ट फॉर्म आप समझ लो, अगर कहीं पे दिया रहा तो आप कंफ्यूज ना हो, तो इसको आई ए सी एस कह रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गया Indian association for cultivation of science, I A C S, okay, याद रखना इस चीज को। It came to be establish in 1867, 1876, तो 1876 में ये एस्टैब्लिश हुआ। आचार्य जगदीश चंद्र बोस एंड सी वी रमन, ये दो इस इनके मतलब बेसिकली इस चीज के क्या थे भाई, टीचर थे, ओके, याद रखना है। तो आई ए सी एस के अगर कोई टीचर का नाम अगर आपसे पूछ दिया जाए, या फिर मैच द कॉलम में एक तरफ आपका आई ए सी एस दिया हुआ है Indian association for cultivation of science, दूसरे साइड आपको अगर आचार्य जगदीश चंद्र बोस या फिर सी वी रमन में से किन्हीं का नाम दिया हुआ है, तो आपको याद रहना चाहिए कि हाँ ये एक दूसरे से कनेक्टेड है। इस तरीके से आपका आता है मैच द कॉलम भी, okay. C V Raman was awarded the Nobel prize in physics in 1930। तो 1930 में सी वी रमन को नोबेल प्राइज से अवार्ड किया गया था फिजिक्स में, ये भी आपको ध्यान रखना है, ओके, बढ़िया। कैलकाटा मेडिकल कॉलेज के बारे में जब आप पढ़ोगे तो वहां पे आपको सबसे पहले कब वो एस्टेब्लिश हुआ ये पढ़ना है। और एक और इंपॉर्टेंट नेम कैलकाटा मेडिकल कॉलेज से रिलेटेड है, दैट इज मधुसूदन गुप्ता। वो पहले इंसान है जिन्होंने एक डेड बॉडी को डाइसेक्ट किया था, तो ये आपको ध्यान रखना है, बहुत जगह पे ये भी पूछा जाता है। वहीं पे कैलकाटा साइंस कॉलेज के बारे में जब आप पढ़ोगे तो the science college was founded in 1914 by Shri Ashutosh Mukherjee. देखिए याद आपको क्या क्या रखना है इसको थोड़ा सा आप समझ लीजिए अच्छे से। सबसे पहला बात के कब फाउंड हुआ इस चीज़ को एकदम ध्यान में रखना है, किन के द्वारा फाउंड हुआ ये भी आपको ध्यान रखना है, क्या उनका ऑब्जेक्टिव था ये आपको याद रखना है, और अगर वो आगे चल के फेलियर हो गया तो कैसे, मतलब क्यों फेल हुआ ये भी आपको ध्यान रखना है, सक्सेस हुआ तो क्या आगे चल के सक्सेस में क्या उसको मिला, ये आपको चार से पांच चीज़ अगर दिमाग में आपका क्लियर रहेगा तो किसी भी पॉइंट का, किसी भी टॉपिक का आप चार से पांच पॉइंट आराम से लिख पाओगे, ठीक है। तो ये चीज़ जो है वो चार पांच वो आपको हमेशा ध्यान रखना है। कैलकाटा मेडिकल कॉलेज 1914 में जो है वो फाउंड हुआ किनके द्वारा, श्री आशुतोष मुखर्जी के द्वारा। इसमें और भी आपका नाम मिलेगा तारकनाथ पलित वगैरह, उनके बारे में भी आपको पढ़ना है, उन्होंने जो है वो डोनेशन वगैरह दिया था जिसके कारण ये एस्टैब्लिश हो पाया। द लेजेंडरी 1915 एमएससी बैच, अब पहले बैच जो था 1915 का जो पहला बैच था एमएससी का, उसमें कौन कौन थे, तो सत्येंद्र बोस और मेघानंद साहा, जनान चंद्र घोष और अदर्स, ये कुछ नाम से जो कि आपका एमएससी के पहले बैच में, द कैलकाटा साइंस कॉलेज के एमएससी के पहले बैच में ये लोग थे। ओके, याद रखना है ये चीज़ भी, कभी-कभी ये भी पूछा जाता है। Development of technical education in Bengal, ये याद रखना है इस तरीके से कि देखो सबसे पहली बात ये हुआ कि national council of education establish हुआ। कब एस्टैब्लिश हुआ? तो 10 दिसंबर 1905 को। बहुत जगह पे 10 दिसंबर 1905 नहीं लिखकर डायरेक्टली 1906 भी लिख दिया जाता है, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि 10 दिसंबर 1905 को टेक्निकल एन एस सी, एन सी ई यानी कि national council of education establish हुआ। ठीक है, क्यों एस्टैब्लिश हुआ इसके पीछे कारण है, जो कारण आपको आराम से जब आपने पढ़ रखा है तो आपको पता होगा। एज वेल एज अगर आप वापस एक बार बुक को जाकर देखोगे तो आपको कारण क्लियरली समझ आएगा कि क्यों जो है वो नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन जो है वो एस्टैब्लिश हुआ। दूसरा point, there was a split in NSC. देखो नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन में स्प्लिट हुआ, यानी कि बीच में मन मुटाव हो गया, दो अलग अलग ग्रुप्स बन गए। कुछ ग्रुप्स कह रहे थे कि भाई मुझे जो है वो हम लोगों को टेक्निकल नॉलेज को आगे बूस्ट करना चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा, कुछ कह रहे थे नहीं सारे चीज़ों को मिला जुला कर चलते हैं हम लोग, यानी टेक्निकल नॉलेज भी देते हैं साथ ही साथ, मतलब थोड़ा बहुत टेक्निकल नॉलेज देते हैं और साथ ही साथ बाकी सारे सब्जेक्ट को भी देखते हैं। तो फिर जो माइनॉरिटी ग्रुप्स थे उन्होंने क्या किया, उन्होंने अपना एक सेपरेट सोसाइटी, अपना एक सेपरेट बेसिकली इंस्टीट्यूट बना लिया, और जिसका नाम क्या हो गया वो देखो क्या हो गया, देखो technical separate institution of its own name, जिसको society for promotion of technical education in Bengal कहा गया। ठीक है, तो क्या कहा गया उनको, जो माइनॉरिटी ग्रुप्स थे उन्होंने सेटअप किया ये वाला चीज़, society for promotion of technical education in Bengal. Okay, in the post colonial independence period the national council of education was converted into Jadavpur university. अब आगे चल के क्या हुआ, ये दोनों जो कि नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन थे और जो society for promotion of technical education जो कि बेसिकली बट गए थे, वो दोनों वापस से जो है वो कंबाइन हो गए, एक साथ जुड़ गए। और जब हम लोग को इंडिपेंडेंस मिल गया मे बी 1956 के आसपास में जो है वो national council of education Jadavpur university में कन्वर्ट हो गया, जादवपुर यूनिवर्सिटी एक्ट के थ्रू। ओके, यही पूरे के पूरे चैप्टर में चीज़ है। लास्ट में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्शन है चैप्टर का जिससे 8 मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाता है, और वो है आपका critique of colonial ideas regarding education, ये वाला। ठीक है, इसमें रविंद्रनाथ टैगोर के बारे में बहुत डिटेल में बताया गया है और वही एग्जैक्ट 8 मार्क्स के लिए पूछा भी जाता है। एक और छोटा सा पॉइंट एक बुक में होगा जो है बट्टाला पब्लिकेशन, इसको भी आप थोड़ा सा एक बार ध्यान दे देना। तो बेसिकली यही इस पूरे चैप्टर में आपका है। सारे को जितना भी टॉपिक्स इस चैप्टर में आपको दिखेगा सबको एटलीस्ट 4 मार्क्स के हिसाब से आपको पढ़ना है। लास्ट वाला जो चीज़ आपको दिख रहा है ये critique of colonial ideas regarding education, इसको 8 मार्क्स के पर्सपेक्टिव से पढ़ना है क्योंकि इससे आपका 8 मार्क्स का क्वेश्चन आता है। ठीक है, तो बेसिकली यही था इस चैप्टर में। इस चीज़ को जो अभी यहाँ पे देख रहे हो, पूरा चीज़ जो लिखा हुआ है, इस चीज़ को ऑफलाइन सेव करने के लिए, डाउनलोड करने के लिए आप ऐप डाउनलोड कर सकते हो। वहाँ पे अब तक जितना भी mind map है सारा अवेलेबल है, सबको आप डाउनलोड करके ऑफलाइन सेव कर सकते हो। जाके जब भी आपको रिवाइज करना हो तो आप अपना फ़ोन का गैलरी ओपन करो और आपको ये चीज़ दिख जाए। ठीक है, इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखें। Thank you.